नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Prakash math point में। और दोस्तों मैं हूं प्रकाश कुमार। दोस्तों आर्मी और SSC GD वाले के लिए हम यह सेट शुरू किए हुए हैं और आज उसी को कंटिन्यू करेंगे। और दोस्तों आज जो हम सॉल्व करेंगे अभ्यास पेपर सेट 32 के 15 मैथ को सॉल्व करेंगे, ठीक है। हाँ दोस्तों, यदि आपके घर में कोई छोटे भाई या बहन होगा तो उसके लिए नया चैनल बना है, जिस चैनल के नाम है, चैनल का नाम हो गया RP online class 9th 10th, ठीक है। इस चैनल पे आपको क्लास 9th और 10th की तैयारी कराई जाएगी एकदम बिल्कुल निःशुल्क, ठीक है। दोस्तों आपके घर में कोई छोटा भाई या बहन होगा तो उसको ये चैनल का लिंक शेयर कर दीजिएगा और इस पर आसानी से तैयारी करेंगे एकदम सरल भाषा में। उनको कुछ आता भी नहीं होगा फिर भी कुछ समझ में आएगा। प्रत्येक विषय की तैयारी इस पर कराई जाएगी, ठीक है। और दोस्तों और इस चैनल पे तो आपको कॉम्पिटिटिव मैथ रीजनिंग मिलेगा, ठीक है। दोस्तों यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता होगा और समझ में आता होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम आते हैं क्वेश्चन पे। आज हम बहुत सुबह में वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। आप यहाँ टाइम देख सकते हैं, हमको ऑफलाइन कोचिंग पे जाना है फिर भी हम वीडियो बना ले रहे हैं, ठीक है। पिछले 2-3 दिन हम वीडियो लगातार नहीं दे पाए हैं, इसके लिए हम सुबह में ही वीडियो बना ले रहे हैं, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा, आपको ऊपर क्वेश्चन दिख रहा होगा 31 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित अनुक्रम का अगला पद ज्ञात करो। ध्यान दीजिएगा, 12 है, उसके बाद 3 है, उसके बाद -6 है और उसके बाद में डॉट है। इसके अगला पद ज्ञात करना है -6 के बाद वाला पद। तो ध्यान दीजिए 12 से 3 हो रहा है, कितना कम कर रहा है, तो भैया 9 कम कर रहा है। 3 से -6 हो रहा है तो कितना कम कर रहा है, 9 कम कर रहा है। समझ रहे हैं कि नहीं? यह 6 माइनस में है, ध्यान दीजिए, पहले समझिए। यहाँ 3 2 1 0, -1 -2 -3 -4 -5 -6, कितना कम कर रहा है, 1 2 3 4 5 6 7 8 1 0 9, 9 कम कर रहा है -6 पे आने के लिए। तो फिर आप -6 यहाँ से कम कीजिए तो -15 हो जाएगा, -9 कीजिएगा तो -15 हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा -15, ठीक है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 32 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि दो नल और एक टैंक को क्रमशः 10 घंटे और 15 घंटे में भरते हैं। यदि दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक भरने में कितना समय लगेगा। ध्यान दीजिएगा, दो नल है, पहला नल और दूसरा नल, एक नल जो है एक टंकी को 10 घंटा में भर देता है और दूसरा नल जो है उसी टंकी को 15 घंटा में भर देता है, एच से हावर। तो आप निकाल लीजिए कि टंकी की क्षमता कितना है, तो 10 से 15 का लघुत्तम लीजिएगा तो 30 आ जाएगा, ठीक है। 10 33, 15 दूना 30। पहला नल का क्षमता आया 3 और दूसरा नल का क्षमता आया 2। बोला है दोनों मिलकर कितना भर देगा, तो पहला प्लस दूसरा दोनों को पूछा है, तो भरना कितना है 30, और दोनों मिलके 1 घंटा में कितना भरेगा, तो 3 और 2 5, 5 से भाग दीजिए, 5 से भाग दीजिए 6 दिन, 6 घंटा, इन 6 घंटा में दोनों नल भर देगा, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा 6, ऑप्शन नंबर बी 0 6 घंटा, ठीक है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 33 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित पद को हल करें, 2.9 गुने 0.705 इंटू 256, ठीक है। अब बट्टा में दिया हुआ है 4 का स्क्वायर, ध्यान दीजिए 2.9 गुना, पहले गुना करिए तो इसको गुना कीजिएगा, रहने दीजिए अभी नहीं करिए, 2.9 गुना जी 7.05 और 256 का वर्गमूल कितना होता है 16, 16 के स्क्वायर 256 होता है, यहाँ 4 के स्क्वायर 16 है, इससे तो कट गया पूरा, 16 से 16 कट गया। अब यहाँ देखिए 9 5 45, 45 के 5, लास्ट में 5 वाला ऑप्शन कोई है, लास्ट में 5 वाला ऑप्शन 2 गो है, ठीक है। एक लाइन और बढ़िए तो 5 9 45 के 5 4 और 5 दूना 10 और 9 0 0 10 और उन्हें 10 और 4 14 के 4 हासिल 1, लास्ट में 45 वाला कोई ऑप्शन है, 2 गो ऑप्शन है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए तो फिर देखिएगा, चलिए गुने करना लीजिए, 705 गुने 29, 9 5 45, 9 5 45 4 और 7 7 9 63, 5 दूना 10, 0 दूना 0 हासिल 1, 7 दूना 14, 5 4 4 0 2, कितना आया 4 0 2, दशमलव 2 अंक और एक अंक 3 अंक बातें यहाँ पड़ेगा। देख लीजिए किस ऑप्शन में है, तो आपका ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, ऑप्शन में 20 445, हाँ है 20 445 ऑप्शन नंबर डी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 34 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 1134 और महत्तम समापवर्तक 18 है, यदि उनमें से एक संख्या 162 हो तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। दोस्तों ऐसा क्वेश्चन बहुत पढ़े हुए हैं। फार्मूला होता है पहला संख्या गुने दूसरा संख्या, पहला संख्या गुने दूसरा संख्या बराबर LCM गुने HCF, ठीक है। जिसका जिसका मान दिया वहाँ बैठा दीजिए। लघुत्तम दिया है 1134 तो 1134 लिख दिए, HCF दिया है 18 तो HCF लिख दिए। पहला संख्या दिया है 162, हाँ 162 और गुना दूसरा संख्या निकालना है, गुना में इधर आएगा तो भाग में, ठीक है। तो 18 9 162 और 9 से कटेगा 9 1 9 2, 2 पर 3 23, 9 दूना 18 और 9 6 54। दूसरी संख्या आ गया 126, ठीक है। देख लीजिए किस ऑप्शन में है 126, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। दोस्तों समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए 35 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है कि ए एक कार्य को 15 दिनों में पूरा करता है, बी उसी कार्य को 30 दिन में पूरा करता है। ए और बी दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे? ध्यान दीजिएगा, ए और बी किसी काम को कर रहा है, ठीक है, तो ए अकेला उस काम को कर रहा है तो 15 दिनों में पूरा कर दे रहा है और बी उसी काम को 30 दिन में पूरा कर दे रहा है। तो LCM लीजिए, टोटल वर्क निकाल लीजिए, लघुत्तम हो जाएगा 30, 15 दूना 30 और 30 से कम 30। ए का क्षमता रोज का आया 2 गो काम करता है प्रत्येक दिन, बी प्रत्येक दिन एक काम करता है, दोनों मिलकर करेगा तो दोनों मिलकर काम कितना है 30 गो, एक दिन में दोनों मिलकर कितना करेगा 2 1 3, 3 से भाग दिए यानी कि 10 दिन में कर देगा दोनों मिलकर, ठीक है। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन और बी हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 36 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित भिन्न का शुद्धतम अंकीय मान बताएं। 2/3 जो है, 2/3 के बराबर कौन ऑप्शन होगा? तो ध्यान दीजिए, ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर ए में दिया है 0.6 पर रेकरिंग दिया है, तो इसको सॉल्व कीजिए। दोस्तों रेकरिंग वाला क्वेश्चन आप लोग आपको बनाने आता होगा, हम वीडियो इसको बना चुके हैं। 6 लिख दीजिएगा और जितना पर रेकरिंग रहेगा उतना बट्टा में 9 लिख दीजिए, ठीक है। तो एगो पर रेकरिंग है तो एगो बट्टा में 9, तो काटिएगा तो 3 से 2 बार में, 3 से 3 बार में, 2/3। कौन ऑप्शन पूरा दे रहा है? ऑप्शन नंबर ए ही पूरा दे रहा है, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। ए नहीं होता तो अगला ऑप्शन चेक करते। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 37 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है किसी वस्तु को 140 रुपये में खरीद कर 168 रुपये में बेचने पर लाभ प्रतिशत बताएं। दोस्तों खरीदा है 140 रुपया में और बेचा है कितना में? 168 रुपया में। तो आपसे प्रतिशत लाभ पूछा है, प्रतिशत लाभ, तो लाभ कितना का हुआ? प्रतिशत प्रॉफिट लिखते हैं, पी से प्रॉफिट कितना, 140 रुपये में खरीद के 168 रुपये में बेच दिए तो कितना लाभ हो गया? 28 रुपये लाभ हो गया। कितना पूंजी फंसाने पर? तो 140 रुपये पूंजी फंसाने पर। अब प्रतिशत के लिए 100% से गुना कर देंगे, 1 0 से 1 0, 14 दूना 28, 10 दूना 20% का उससे लाभ हो गया, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा 20%, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे।
चलिए 38 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, उस घन का आयतन ज्ञात करो जिसकी एक भुजा की लंबाई 1 मीटर हो। दोस्तों घन का आयतन क्या होता है, घन का आयतन क्या होता है, इसे पढ़ चुके हैं। यह क्वेश्चन जो है ना 20 बार रिपीट हो गया हुआ 32 को सेट में, ठीक है। घन का आयतन क्या होता है, भुजा का क्यूब, भुजा 1 है तो 1 का क्यूब यानी कि 1 मीटर क्यूब हो जाएगा, ठीक है, मीटर में होगा तो मीटर क्यूब। हाँ, ऑप्शन दिया है 10 के पावर 1 क्यूब मीटर, तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए में है 10 के पावर 0 मीटर क्यूब, ठीक है, मीटर क्यूब। तो 10 के पावर 1 का मतलब क्या है, दुनिया की किसी भी संख्या के पावर में यदि 0 होता है उसका वैल्यू 1 होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही है। ऑप्शन नंबर बी में क्या कहता है, ऑप्शन नंबर बी में कहता है 10 के पावर माइनस 10 के पावर 6 है, 10 के पावर 6 क्यूब सेंटीमीटर, मतलब सेंटीमीटर क्यूब है। तो दोस्तों 1 मीटर है, 1 मीटर है ना ये, तो इतना आयतन नहीं, मीटर क्यूब है, तो मीटर से सेंटीमीटर में जाने के लिए 100 से गुना करना पड़ता है। तो एक जो है ना इसमें लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और ऊंचाई भी है, तो लंबाई में 100 से गुना किए तो सेंटीमीटर में चल गया लंबाई, 100 से चौड़ाई में गुना करेंगे, 100 से ऊंचाई में गुना करेंगे, तो लिख सकते हैं हम लोग 10 और 2 0 4 0 6 0, 10 के पावर 6 लिख सकते हैं, ठीक है, यानी कि ये भी ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर सी क्या कहता है, ऑप्शन नंबर सी कहता है 10 के पावर -9 किलोमीटर क्यूब, किलोमीटर क्यूब, ठीक है। ध्यान दीजिए मीटर में और किलोमीटर में जाना है दोस्तों, तो मीटर से किलोमीटर में जाने के लिए 1000 से भाग देना पड़ता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए 1 मीटर, ये तो मीटर में है तो वो किलोमीटर में जाना है, तो इसमें एक में लंबाई भी है, चौड़ाई भी है, ऊंचाई भी है, तीनों के गुणनफल है 1, ठीक है, लंबाई भी 1, चौड़ाई भी 1, ऊंचाई भी 1, तो 1 गुने 1 गुने 1 1 के होता है। तो हम लंबाई में 1000 से भाग दिए तो लंबाई जो है किलोमीटर पहुंच गया, चौड़ाई में भी 1000 से भाग देंगे तो चौड़ाई किलोमीटर पहुंच गया, ऊंचाई में भी 1000 से भाग देंगे तो ऊंचाई भी किलोमीटर पहुंच गया। तो ऊपर देखिए 1 और नीचे हम लिख सकते हैं इसको 10 के पावर में 3 3 6 3 9 0 लिख सकते हैं, 10 के पावर 9 लिख सकते हैं। और दोस्तों ये बात पता होगा कि जब बेस उलटिएगा ना तो पावर ऑटोमेटिक माइनस में हो जाता है, ठीक है, मतलब साइन चेंज हो जाता है, माइनस में तो प्लस में, प्लस में तो माइनस में। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 1/10 के पावर में 9 लिख सकते हैं, क्योंकि 1 के पावर 1 के पावर 9 1 के होता है, 10 के पावर 9 10 के पावर 9 हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए हम बेस पलट रहे हैं तो 10 ऊपर चल जाएगा और 1 नीचे चला जाएगा, तो 1 लिखने की कोई जरूरी नहीं है, पावर और अपने मने माइनस में हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी भी सही है, ऑप्शन नंबर सी भी सही है, 1 का मतलब इतना भी होता है, ठीक है। इसका मतलब हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा all the above option are correct, मतलब इनमें से दिए गए ऑप्शन सभी सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 39 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, रूट अंडर 225 में 289, 225 का वर्गमूल कितना होता है 15 और 289 का 17, 15/17 आपका आंसर हो जाएगा, 15/17 ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 40 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक मीनार की छाया मीनार की ऊंचाई के बराबर है तो देखने के स्थान से मीनार के शिखर तक का कोण कितना होगा। दोस्तों इस किताब में सॉल्यूशन नहीं दिया है, जो भारी भारी क्वेश्चन है ना, भारी नहीं मतलब थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है ना, उसका सॉल्यूशन नहीं दिया हुआ है। अब यही से समझ जाइए, आसान आसान क्वेश्चन 2 और 2 कितना, तो ये सॉल्यूशन दे दिया है, लेकिन इनार मीनार वाला क्वेश्चन के सॉल्यूशन नहीं दिया है। अब यही से सोच लीजिए कि बुक जो सेट किए हैं वो कितना महारथी है, समझ रहे हैं। जब सॉल्यूशन नहीं देना चाहिए तो किसी को नहीं देना चाहिए, और दिए हैं तो सबका सॉल्यूशन दीजिए, झूठ मूठ के एक आध को सॉल्यूशन दे दिए हुए हैं और उसके सॉल्यूशन नहीं दिए, थोड़ा क्वेश्चन वहाँ घुमादार है उसका सॉल्यूशन नहीं दिए हुए हैं, तो और आसान आसान क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन दे दिए। अब इससे आप सोच लीजिए कि किताब कितना थी है, ठीक है, किताब छापने वाले कितना महारथी है जो सबका सॉल्यूशन नहीं दिए। दीजिए तो पूरा, कहने का मतलब है एक कतार में लड़का सब खड़ा हुआ है, हम प्रसादी बांट रहे हैं, तो प्रसादी बांट रहे हैं तो सबको प्रसादी दीजिए और नहीं तो किसी को नहीं दीजिए, तो बच्चा को कोई दिक्कत नहीं होगा। अब 4 गो बच्चा के दे दीजिएगा, 2 गो बच्चा के नहीं दीजिएगा, बताइए ये गलत बात नहीं है, सबको दीजिए। तो उसी तरह हमको कहने का मतलब है सॉल्यूशन दिए हैं तो सबका सॉल्यूशन दीजिए, नहीं तो किसी का सॉल्यूशन नहीं दीजिए, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं है, उनको जो मन में है सो किए, हमको तो बताना ही है। देखिए एक मीनार है, एक मीनार है, इसका छाया जो है ना इस मीनार की ऊंचाई के बराबर है, ठीक है, इस मीनार के छाया इस मीनार की ऊंचाई के बराबर है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि परछाई कहाँ बनता है, आप खड़ा है तो आपका छाया जो है कहाँ पर बनता है, जमीन पर बनता है, कि आपके लेखा इसे खड़ा हो जाता है, नहीं जमीन पर बनता है, तो जमीन पे हम बना दिए। अगर इसका लंबाई x होगा तो इसका भी छाया की लंबाई भी x होगा, ठीक है। तो शिखर, मीनार के शिखर यही ना है, तो मीनार के शिखर से इसका मिला दिए। तो पूछा है कि कौन कितना डिग्री के बनेगा। तो दोस्तों आपको एक बात पता होगा कि जिस त्रिभुज के जितना भुजा बराबर उतना कोण बराबर, अगर ये दोनों भुजा बराबर है तो ये दोनों कोण बराबर होगा, ठीक है। तो उसी तरह ये तो 90 डिग्री हो गया, ये तो फिक्स है कि 90 डिग्री है, तो ये दोनों भुजा बराबर है, ये दोनों भुजा की लंबाई बराबर है, तो ये दोनों कोण लंबाई भी बराबर होगा। समझ रहे हैं कि नहीं, ये सब पढ़ चुके हैं। तो ये अकेला 90 हो गया, इसका मतलब है ये दोनों मिला के 90 होगा। तो 90 हमको देखो के पूछा है, तो 90 में 2 से भाग दीजिए, क्योंकि 2 को कोण का मान 90 है, 2 से भाग दीजिए 45 और कट गया, यानी कि आपका आंसर जो हो जाएगा 45 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे।
चलिए 41 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, x² minus 16x plus 63 बराबर में 0 हो तो आपको से x के मान पूछ दिया है। ध्यान दीजिए, इसे पढ़ चुके हैं। एक्स स्क्वायर अब माइनस इस 16 को दो ऐसा पार्ट में तोड़िए कि गुना करे तो 63 और जोड़ घटाव करे तो 16 रह जाए। तो हम जानते हैं कि 9 और 7, 9 7 63 होता है और 9 और 7 16 होता है, ठीक है। दोनों में एक्स लगा दीजिए, ठीक है, और माइनस में 16 लाना है तो ये तो माइनस में लिखिए, ये माइनस में, और गुना कीजिएगा तो माइनस माइनस प्लस 9 7 63 आ जाएगा, और प्लस यहाँ 63 है बराबर 0। ये दोनों में से कॉमन क्या ले सकते हैं तो एक्स, यहाँ बचेगा एक्स माइनस 9 बचेगा, ठीक है। अब ये दोनों में से क्या ले सकते हैं तो माइनस 7 लेंगे, क्योंकि हमको 63 में माइनस में बनाना है 63 को, ठीक है। तो माइनस ले लिए, तो माइनस कॉमन लेने का मतलब है प्लस वाला वैल्यू माइनस में, माइनस वाला प्लस में, तो यहाँ बचेगा एक्स बचेगा और यहाँ माइनस बाहर निकल गया तो माइनस 9 7 9 बचेगा, 9 बचेगा बराबर 0। तो एक्स माइनस 7 एगो हो गया, एगो हो गया एक्स माइनस 9 बराबर 0। तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा माइनस, देखिए ना कैसे निकालते हैं, एक्स माइनस 7 बराबर 0 होगा तो एक्स का वैल्यू माइनस 7 हो जाएगा तो प्लस में 7, और एक आ जाएगा एक्स माइनस 9 बराबर 0 तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा 9, यानी कि आपका आंसर एक्स का वैल्यू क्या आ गया, एगो 7 और एगो 9, यही ना आया। तो देख लीजिए ऑप्शन में है 7 और 9, 7 9 है, ऑप्शन नंबर डी में है। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। बेदर्दी से प्यार का सहारा न मिला। चलिए 42 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, एक क्रिकेट खिलाड़ी अपनी 14 पारियों में 30 के औसत से रन बनाता है, अगली पारी में वो कितने रन बनाए ताकि उसका औसत रन 32 हो जाए। ध्यान दीजिएगा, एक बराबर होता है औसत गुणे संख्या। एक खिलाड़ी जो है ना 14 पारी में 30 के औसत रन बनाया है, 14 गुने 30 कर दीजिएगा तो 14 पारी का योग निकल के चला आया। बोला है अगली पारी, तो अगली पारी 14 पारी तो हो गया, तो अगली पारी 15वां पारी होगा तो 15, तो 15 पारी, अब बोला है औसत 32 हो जाए तो 15 पारी गुने औसत कर दीजिए तो योग हो गया। ये हो गया 15 पारी का योग, ये हो गया 14 पारी का योग। 15 पारी के रन में से 14 पारी का रन घटा दीजिएगा तो एक बचेगा जिसका वो पूछ रहा है, यानी 15वीं पारी बचेगा। तो 15 दूना 30 है, 15 तो 45 है, 3 48 माइनस 14 तो 42 घटाइएगा तो 60 आ जाएगा। 60 रन बनाना पड़ेगा उसको अगली पारी में, उसको रन में औसत रन में 32 करने के लिए, ठीक है। तो आपका आंसर जो हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा 60 रन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 43 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, ए एक काम को 10 दिनों में बी करता है और ए और बी मिलकर उसे 6 दिन में करता है, तो बी अकेला करेगा उस काम को कितने दिन में। ए अकेला करता है तो 10 दिन में, और ए और बी दोनों मिलकर करता है उसे तो 6 दिनों में पूरा करता है, ठीक है। एलसीएम लीजिएगा तो हो जाएगा 30, 10 जाए 30, 6 5 30। ध्यान दीजिएगा यहाँ बी से हमको करवाना है, बी से करवाना है तो बी का पहले क्षमता निकाल लीजिए। तो ए अकेला किसी कोई काम जो है ना एक दिन में 3 को कर रहा है और ए और बी दोनों मिलके 5 काम कर रहा है। ए अकेला कोई काम 3 को कर रहा है प्रतिदिन और ए और बी मिलकर दोनों मिलकर 5 काम कर रहा है। तो ए और बी मिलकर 5 काम, आज इसमें ए अकेला 3 काम, इसका मतलब बी अकेला 2 काम कर रहा है प्रतिदिन। तो बी करेगा 30 काम है और 2 काम रोज कर रहा है, दूसरे यानी कि 15 दिनों में बी अकेला कर देगा, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे, ठीक पीछे वाला क्वेश्चन के उल्टा है थोड़ा, ठीक है। चलिए 44 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन है 10 के पावर में 6 है, 10 के पावर में 6 गुना 10 के पावर में 3 गुना 10 के पावर में -6 गुना 10 के पावर में -3 गुना 10 के पावर में 0 गुना 0, इसका वैल्यू क्या होगा। दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए, ये अंतिम में 0 दे दिया है, इसका मतलब समझ रहे हैं, और ऐसा ही बन गया क्वेश्चन। जब गुना के टर्म में कहीं भी एक जगह 0 दिखाई दे दे तो उसका आंसर भैया क्या होता है आपको पता होगा, 0, ठीक है। इसको बनाने की कोई जरूरत नहीं है, 10 के पावर 6, 10 पर 6 को 0 बैठेगा, इसका आंसर 0 हो गया, ऐसा ही बनाने की कोई जरूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। आते हैं अगली क्वेश्चन पे। चलिए 45 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि एक आदमी ने एक बैंक से 12% की दर से 20,000 रुपये उधार लिया, बताओ एक साल बाद उसे कितना राशि चुकाना पड़ेगा, ठीक है। अब साधारण ब्याज चाहे चक्रवृद्धि है, मान लीजिए इसमें कुछ नहीं दिया है तो साधारण ब्याज ही है, ठीक है। तो पूछा है मिश्रधन पूछा है, ठीक है। बनाने का बहुत तरीका है, लेकिन चलिए हम जो तरीका सब दिन बताते आए हैं वही तरीका बता रहे हैं। पहले ब्याज निकाल लीजिए, तो PRT बट्टा में 100, ठीक है। दोस्तों ये तरीका जो है ना सबसे आसान तरीका है, ऐसे RS Agarwal में हम ट्रिक बताए हुए हैं, ठीक है, आप उससे भी निकाल सकते हैं। लेकिन इस तरीका Ramsingh yadav जी के बुक से हम पढ़ा रहे हैं, पूरा क्वेश्चन इसी पर सॉल्व किए हैं। तो P के मतलब कि प्रिंसिपल 20,000 रुपया, रेट के मतलब कि 12%, टाइम के मतलब एक साल, बट्टा में 100, 2 0 से 2 0 कट गया, 12 दूना 24 और 2 0 यानी 24 रुपये ब्याज हो गया, ठीक है। तो अमाउंट पूछा है कि अमाउंट कितना लगेगा, ठीक है, मतलब मिश्र धन, तो 20,000 तो पूंजी है उसका और 2400 रुपया ब्याज देगा, 2400 रुपया ब्याज देगा, जोड़िए 0 0 4 2 2 यानी 22,400 रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। 22,400 ऑप्शन नंबर डी में है। तो दोस्तों यह सेट हो गया खत्म, अभ्यास पेपर 32 का टोटल मैथ हम सॉल्व कर दिए, ठीक है। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इससे आगे का सेट लेकर। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।